Hey everyone, welcome to News Bee. Let's talk about Temptation Island, जिसमें ऑलरेडी एक कपल का ब्रेकअप हो चुका है। सीम्स लाइक यहाँ पे जो लोग अपना कनेक्शन ठीक करने आए हैं उनका कनेक्शन ठीक होने से ज़्यादा it is getting messed up. Nikita and Tayne show से निकल चुके हैं एंड Jad जो है वो ऑब्वियसली शो नहीं छोड़ता because during big boss उसने फुकरा इंसान से एक कॉन्वर्सेशन भी की थी कि क्या इंडिया के लोग उसे पसंद करेंगे, क्योंकि आगे भी वो यहाँ पे ना काम करने का प्लान कर रहा है। तो temptation island पे वो ऑफकोर्स काम के पर्पज से आया था, not for love. And वहाँ पे वो Nikita से मिला, they vibed and partnered up, पर शो तो वो नहीं छोड़ता उसके लिए। फिर Nishank जो है वो लास्ट बॉन फायर में चेतना से मिलने की जिद कर रहा था। रीजन बीइंग इतने साल से वो साथ में एंड उनका जो रिश्ता है वो दाव पे लग चुका था। जब ही सॉ कि न्यू टेम्प्टर से चेतना इतने क्लोज हो रही है तो वो झेल नहीं पाया, क्योंकि एक wrong move and then there is no coming back. Now some of you may say कि अरे चेतना का भी रियल साइड दिख रहा है। तो एक पॉइंट यहाँ पे ये भी हाईलाइट करनी पड़ेगी कि एट टाइम्स जो कंटेस्टेंट्स होते हैं ना वो अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में होते हैं। फॉरेन temptation island के विला में ना पूरे टाइम घर में बूज अवेलेबल करके दिया जाता था एंड पार्टी के दौरान लोग एट टाइम्स इतना ज़्यादा पी लेते हैं कि कभी कभी होश में ठीक से ना रहने की वजह से वो लाइन क्रॉस करते, टेम्प्टर्स के साथ एक रिलेशन बनाते। See no ways cheating can be justified, but यहाँ पे ये point I am trying to put forth that ऐसे शो में बूज प्रोवाइड किया जाता है एंड शो देखते वक्त में भी आपको वो सीन्स नहीं दिखाए होंगे क्योंकि शराब वगैरह को वो ट्रांसपेरेंट ग्लास में नहीं पीते। कंटेस्टेंट्स को ओपेक ग्लास दिए जाते हैं जिसमें वो उसको कंज्यूम करते हैं एंड ये चीज़ ऑडियंस को कभी कभी पता नहीं रहती। उन्हें लगता है कि कंटेस्टेंट्स पूरे अपने होशो आवाज़ में सब ये कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। कभी कभी वो पूरे होश में नहीं रहते, थोड़े नशे में रहते हैं, प्लस माहौल काफ़ी ज़्यादा अलग क्रिएट किया जाता है। एंड टेम्प्टर्स का तो काम ही है कि सामने वाला लाइन क्रॉस करे। एंड नो डाउट विला में ऐसे कई कंटेस्टेंट्स हैं जो इतना सब होने के बावजूद कंट्रोल में है। पर ये एक बड़ा पॉइंट है कि जब आप अल्कोहल के इन्फ्लुएंस में रहते हो तो आप स्ट्रेट सोच नहीं पाते, वरना you only think कि सब नॉर्मल अपने होश में रहेंगे तो हार्डली कोई ऐसा कुछ करेगा जो बाद में शो मेकर्स फिर बॉन फायर में दिखा पाएंगे। एंड ये सब नहीं हुआ तो शो इंटरेस्टिंग उनके लिए नहीं होगा, जिस वजह से शो मेकर्स भी सामने से वो सब प्रोवाइड करते हैं। ऑफकोर्स कुछ एक्सेप्शंस है लाइक Nikita, जिसके केस में शो मेकर्स को ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़े कि बॉन फायर में इनके अगेंस्ट क्या दिखाएंगे पार्टनर्स को। एंड एंड में तो सामने से शो मेकर्स ने Nikita के सीन्स बॉन फायर में दिखाना बंद कर दिया, जैसे लेटेस्ट बॉन फायर में हुआ था, Tayne को देखना था बट उनके पास ज़्यादा क्लिप्स नहीं थे। एंड इवन उसी बॉन फायर में आपने नोटिस किया होगा कि एक इनडायरेक्ट मैसेज पास किया गया था Nishank वाया। क्लिप देखने के बाद वो काफ़ी डिस्टर्ब हो गए थे एंड उन्होंने मोनी को ना इनडायरेक्ट वे से ये हिंट किया कि वो चेतना को बोले कि ये सब ना करे। एंड मोनी ने भी कहीं ना कहीं छुप के ये Nishank को बताया कि उसका चेतना से बात हुआ है एंड उसने उसको बोला था कि Nishank को हैंडल कर ले because of those moments जो डेट पे हुए थे। तो यहाँ से वहाँ मैसेजेस पास ऑन हो रहे हैं एंड इसमें कुछ गलत नहीं है क्योंकि ये ना रियल लाइफ कपल है जो सालों से साथ में वगैरह रह रहे हैं। एंड शो में आने से पहले उनको लगा होगा कि अरे वो दोनों स्ट्रांग है, किसके साथ कुछ करेंगे नहीं, पर यहाँ पे जब वो आ जाता है पूरा एनवायरनमेंट चेंज होता है। उस टेम्पटेशन में आके अगर वो एक गलत डिसीजन ले लेते हैं तो पॉसिबिलिटी है कि आगे जाके वो रिग्रेट करें।
Ace of space show में एक बार ये हो चुका था। होस्ट then show maker सब नए नवे क्रिजान को हाइप कर रहे थे कि सलमान जईदी को उसको चूज करना चाहिए। इवन सलमान जईदी ने काफी झूठे प्रोमिसेस किए थे क्रिजान को, पर वो कहीं ना कहीं उसके साथ गेम ही खेल रहा था। एंड सलमान के लिए क्रिजान ने अपनी फियांसे को छोड़ दिया था, पर सलमान जईदी की ऑलरेडी बाहर गर्लफ्रेंड थी। कहीं ना कहीं वो शो पे झूठ बोल रहा था। क्रिजान के साथ ब्रेकअप के बाद ना इवन वो स्प्लिट्सविला शो करने वाला था, जबकि तभी भी वो सिंगल नहीं था। एंड स्प्लिट्सविला के शूट लोकेशन पे वो पहुंच भी गया था, वो शो करने वाला था, पर एंड मोमेंट पे तबीयत खराब हो गई है ये रीजन देके उसने शो छोड़ा एंड उसने एंट्री नहीं ली। पर कई लोगों का ये भी बोलना है कि कई कंटेस्टेंट्स को ये पता चल गया था कि सलमान जैदी सिंगल नहीं है, उसकी बाहर गर्लफ्रेंड है एंड वो ऑन कैमरा उसको एक्सपोज करने वाले थे, तो इसी डर की वजह से उसने शो छोड़ा था। फिर एक्स और नेक्स्ट ये भी शो उसने किया था, और ये जो भी शो सलमान ने किया है ना, ये सब के दौरान ही वॉज नेवर सिंगल। Because अभी जो सलमान की वाइफ है ना, उसने एक पोस्ट वाया ये बताया था कि कई सालों से वो दोनों डेट कर रहे थे। तो कहीं ना कहीं ये सेलिब्रिटीज दूसरों के फीलिंग्स के साथ खेलते हैं एंड सेम चीज़ temptation island के टेम्प्टर्स कर रहे हैं। एंड Nishank जो है उसने भी शो में ऐसी कई चीज़ें की है जो सेम अगर चेतना करती तो शायद वो बिल्कुल टॉलरेट नहीं करता। एंड फॉरेन वाले temptation island के एक सीजन के दौरान एक कंटेस्टेंट को एक बार अपनी गर्लफ्रेंड से शो के बीच में ही मिलने दिया गया था। रीजन बीइंग वो जो लड़का था ना, उसको एक टेम्प्टर पसंद आ गई थी एंड वो लड़की के साथ ही wanted to continue, but he was worried कि कहीं उसकी जो गर्लफ्रेंड है दूसरे विला में वो उसका वेट ना करे एंड लास्ट बॉन फायर के दिन उसे सडन शॉक ना लगे, इसलिए वो उसकी गर्लफ्रेंड के विला में गया एंड शो मेकर्स ने ये सब अलाउ किया एंड वहां जाके उसने उससे ब्रेकअप किया and that was very brutal. उसके वो डिसीजन के लिए आज तक उसको ट्रोल किया जा रहा है क्योंकि काफ़ी मेस्ड अप था वो एंड वो जस्ट उसकी गर्लफ्रेंड नहीं थी, उनका एंगेजमेंट हुआ था। एनीवेज यहाँ के temptation island की बात करें तो मोस्टली लग रहा है कि शो की जो शूटिंग है ना वो कंप्लीट हो चुकी है, सब वापस आ गए अपने घर में। एंड ऐसा इसलिए लग रहा है क्योंकि रिसेंटली Nikita ने एक पोस्ट डाला था एंड उसके नीचे Jad ने एक कमेंट किया था समथिंग लाइक कि my girl, but then he deleted it. शायद शो मेकर्स ने इन्होंने ये बोला होगा कि हिंट्स वगैरह ड्रॉप मत करो कि कौन किसके साथ है एंड किसने किसको चूज किया है। पर सीम्स लाइक कि एंड में ना Chetna, Nishank एंड Nidhi Mohak विला में से साथ में निकलेंगे, उनका ब्रेकअप नहीं होगा because Nidhi and Mohak साथ में वीडियोस डाल रहे हैं। दो Nidhi is saying कि ये सब शो में जाने से पहले के क्लिप्स है, पर कहीं ना कहीं it seems like कि दोनों साथ में है अभी भी। एंड Jad एंड Nikita भी अभी शायद एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। फिर urvi shetty जो है उसको शायद Mohak ने चूज नहीं किया है, पर स्टिल उर्वी अपने इंस्टा पेज पे ना Mohak एंड उसके क्यूट मोमेंट्स डालती रहती है, नोइंग this कि Mohak ऑलरेडी किसी और के साथ है। एंड एक्चुअली कई टेम्प्टर्स ऐसा कर रहे हैं, पर इस केस में कपल्स की भी गलती है क्योंकि उन्होंने अपने अपने विला में कुछ ऐसी चीज़ें की है जिससे उनका टेम्प्टर्स के साथ ना एक अलग लेवल पे कनेक्शन बना है। टेम्प्टर्स को होप दिए जा रहे हैं कि there is a possibility कि शो से हम साथ में निकले एंड टेम्प्टर्स जो है वो क्लियरली शो पे काम के पर्पज से आए हैं, प्यार ढूंढने आए ऐसा नहीं लग रहा है। इसी वजह से जो उनके फैंस वगैरह क्लिप्स बना रहे हैं ना वो उसे शेयर कर रहे हैं।
दो रियल लाइफ में वो उस पर्सन के साथ है भी नहीं, बात भी नहीं कर रहे होंगे, and no one can stop them from doing this. जैसे उर्वी के केस में Nidhi उसको कुछ बोल नहीं सकती, वो ये नहीं बोल सकती कि वो उसके बॉयफ्रेंड Mohak का फेस उसके सोशल मीडिया पे ना डाले। Reason being they sign up for this and such things will happen. Just that ये शो दिखाता है कि इन्फ्लुएंसर्स एंड सेलिब्रिटीज शो के हिसाब से ना अपने मॉरल स्विच करते हैं। फीलिंग्स के साथ खेलना is something जो ऐसे शोज में वगैरह होता रहता है, एंड कौन जेन्युइन है एंड कौन नहीं ये भी फिगर आउट करना डिफिकल्ट हो जाता है। सो यहाँ that's it for this video. Do let me know कि temptation island में अभी तक आपको कौन सा कपल ज़्यादा पसंद आ रहा है। And if you want you can follow us on Instagram, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक एंड शेयर करें और इससे और अपडेट्स के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। Thank you.